नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Live Bihar. Live Bihar पर हर रोज किसी वरिष्ठ पत्रकार के साथ हम बातचीत करते हैं देश के सबसे महत्वपूर्ण और खास मुद्दे पर। तो आज हम बातचीत कर रहे हैं सत्यपाल श्रेष्ठ, जाने माने वरिष्ठ पत्रकार हैं हमारे साथ। उनके साथ हम बातचीत करेंगे कि देश में कोचिंग और संस्थानों पर जो इस समय बवाल मचा है उसको लेकर बिहार की सरकार भी हरकत में है। तो क्या कोचिंग संस्थानों पर सरकारें नकेल कस पाएंगी? क्या कोचिंग संस्थान जिस तरह से छात्रों को दूह रही हैं उस पर सरकार का कोई अंकुश लग पाएगा कि नहीं लग पाएगा? इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं सत्यपाल श्रेष्ठ जी। आपका बहुत स्वागत है Live Bihar कार्यक्रम में।
नमस्कार नमस्कार।
सबसे पहले तो हमारा सवाल यही रहेगा कि बिहार की सरकार ने 2010 में ये कोचिंग नीति बनाई थी और उसके बाद जाकर 23 में के के पाठक ने उसको एक नियमावली बनाने के लिए उस पर पहल की और नई नियमावली बन के तैयार हुई। अब जाके जिलाधिकारी की नींद खुली है जब दिल्ली में एक बड़ी घटना हो गई और दिल्ली में तीन बच्चों की मौत हो गई, बेसमेंट में चल रहा था वो कोचिंग। उसके बाद बिहार की सरकार हरकत में आई है। आपको क्या लगता है ये कोचिंग संस्थानों पर सरकारों का नियंत्रण है या नहीं?
देखिए, सरकार अधिसूचना जारी कर देने के बाद सो जाती है। बिहार कोचिंग संस्थान अधिनियम 2010, 28 अप्रैल 2010 को अधिसूचना इसकी जारी हुई। अधिसूचना जारी होने के बाद बहुत लोग को मालूम भी नहीं है कि क्या नियमावली है, क्या इसका तौर तरीका है, क्या इसका भौतिक अधिनियम है, क्या कैसे होना चाहिए। खैर, तो सरकार जब तक नहीं जागरूक होगी और साथ-साथ कोचिंग संस्थान को तो होना ही चाहिए, गार्जियन को भी इसमें जागरूक होने की ज़रूरत है कि हमारे बच्चे कहाँ रह रहे हैं और कहाँ पढ़ रहे हैं। जैसे अभी जो दुर्घटना हुई है 27 जुलाई 2024 को, वो तो रहने वाले घर में दुर्घटना हुई, बेसमेंट में रह रहा था और मकान मालिक ने ही पानी रोक दिया, ड्रेन का पानी, और वो ओवरफ्लो होकर रूम में आ गया पानी। उसका जो वेंटिलेशन है वो रोड के ऊपर था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये तो गार्जियन को भी देखना चाहिए था कि हमारे बच्चे कहाँ रह रहे हैं।
हाँ, ये कहाँ जा रहा है?
अपने प्रदेश की जो बात है, इसमें उसी समय बनाया गया नियम कि निबंधन कैसे होगा। इसमें जिलाधिकारी, सीनियर एसपी, जिला शिक्षा अधिकारी और एक उस जिले के प्राध्या माने प्राचार्य, और वो रोटेट होते रहेंगे जिलाधिकारी के हिसाब से।
हाँ, कोई एक प्रचार है,
चार लोग जब अनुमति देंगे तब किसी का निबंधन होगा, और निबंधन वो परमानेंट नहीं होगा, तीन साल पर उसका रिन्यूअल होगा।
रिन्यूअल होगा।
तो इसके लिए सरकार तो देखे कितने संस्थानों का रिन्यूअल हुआ, कितने जगह आपने निरीक्षण किया इसका। तो सरकार अधिसूचना जारी करने के बाद सोचती है कि हमने अधिसूचना जारी कर दी, ये काम हो गया, इम्प्लीमेंट हुआ कि नहीं। जैसे कोर्ट आदेश दे दिया तो उसका इम्प्लीमेंट होना, उसका लागू होना जरूरी है ना। केवल आदेश देने से तो होगा नहीं, निर्णय देने से होगा नहीं। और गार्जियन, बच्चा तो मान लिया कि इनोसेंट है, उसको पता ही नहीं है, अभी अपने प्रदेश का जीवन स्तर इतना ऊंचा नहीं हुआ है कि वो समझ सके कि कैसे कमरे में हमको रहना है। मान लिया कि एक मीटर के डायमेंशन का मानक तय है कि हमको एक मीटर के डायमेंशन में बैठना है, बच्चे को क्या है, वो तो किसी ढंग से बैठ जा रहा है, बच्चा तो निरीह है, वो अभी मैट्रिक पास करके आया है या मैट्रिक में है, इंटर में है, अभी उसकी समझ, गार्जियन को देखना चाहिए। गार्जियन देख रहा है कम पैसा में हमको रहने का घर मिल गया। सबसे जो उपेक्षित मकान का पार्ट है उसमें विद्यार्थी रहता है। जैसे आपने तीन मंजिला बनाया, चौथी मंजिल पर आपने एस्बेस्टस का बना दिया, क्या रहेगा उसमें? बैचलर विद्यार्थी रहेगा, न उसमें हवा है न कुछ है, या बेसमेंट है या गैरेज है, आप उसमें रख दे रहे हैं बच्चे को। तो ये गार्जियन को देखना है।
हम आपको ये बताते चलें कि बिहार में चार सबसे पॉपुलर जो टीचर हैं, जो देश ही नहीं दुनिया भर में उनको लोग पढ़ते और सुनते हैं उन, उनकी बात, और ऑनलाइन क्लासेज उनके चल रहे हैं। एक तो सबसे महत्वपूर्ण खान सर हैं जिनकी कोचिंग पटना में चलती है, उसके बाद झा सर हैं जिनकी कोचिंग पटना में चलती है, उसके बाद रहमान सर हैं जिनकी कोचिंग पटना में चलती है, और नवीन सर और ऐसे अनेक। इसके अलावा आकाश, उसके अलावा मेंटर्स, उसके अलावा फिजिक्स वाला और अनेक इस तरह के, माने ये ये जो एक तरह का धंधा चल पड़ा है, ये तमाम कोचिंग वाले भागे फिर रहे हैं। Khan Sir की कोचिंग पिछले दो दिनों से बंद है। रजिस्ट्रेशन के लिए बात कही गई, जो जरूरी कागजात उनसे मांगा गया वो कागजात उनके पास नहीं थी, और इसी ऐसे ही तमाम कोचिंग संस्थानों के पास नहीं है। एक विद्या मंदिर है जो लाखों रुपए वसूलती है छात्रों से। ऐसे तमाम कोचिंग संस्थान हैं जो बिहार की राजधानी पटना में चल रहे हैं। इन पर किस तरह से नकेल होगी? ये Khan sir, Rahman sir, Jha sir, ये तमाम सर जो
देखिए, ये मेनी टाइप्स ऑफ सर हैं। ये यहाँ की सरकार या कहीं की सरकार या प्रशासन की नींद तब खुलती है जब कोई दुर्घटना हो जाती है। अभी ये कुछ दिन चलेगा, फिर ये बात आई गई हो जाएगी, इस ओर किसी का ध्यान नहीं जाएगा। ये कोई पहली घटना थोड़े है, कोचिंग में कई बार कई बार दुर्घटनाएं हुई हैं।
अच्छा, 2010 में तभी बनी थी जब गोली चल गई थी एक कोचिंग में और एक छात्र की मौत हो गई।
स्वाभाविक है, विधानसभा में साल दो साल पहले भी ये हुआ कि कोचिंग पर नकेल कसेंगे। कोचिंग पर क्या नकेल कसेंगे, शिक्षाविद कह के उसको आप अपने साथ रखे हुए हैं पॉलिटिकल पार्टी में। तो मेन इसमें बात क्या है कि सरकार के पास आत्मबल की कमी है।
कोई भी जब आप कानून बनाते हैं, कोई अधिनियम बना, कोई भी अधिसूचना जब जारी हो गई उसकी, तो उसको लागू होना चाहिए। जैसे आप एक उदाहरण के लिए देखिए कि कुछ दिन से जैसे लोग हेलमेट पीछे वाले भी पहन रहे हैं, आखिर आपका कैमरा रीड कर रहा है तब पहन रहे हैं, डर से पहन रहे हैं। तो उसी ढंग से एक कोचिंग संस्थान में जब ये दुर्घटना हुई तब आप जागरूक हुए, खैर जब जागे तभी बिहान, अब से तो सुधर जाइए।
सुधर जाइए। हम हम दर्शकों को ये भी बताते चलें कि अभी तक 555 कोचिंग संस्थानों ने रजिस्ट्रेशन कराया है और 1000 से कुछ अधिक संस्थानों ने आवेदन दिया है रजिस्ट्रेशन के लिए।
मैं
लेकिन अब जब जिलाधिकारी ने कोचिंग संस्थानों में घूमना शुरू किया है तो एक होड़ मची है कि अब सबका रजिस्ट्रेशन हो जाना चाहिए। लेकिन तीन वर्ग स्क्वायर फीट, माने एक वर्ग स्क्वायर फीट में अगर एक बच्चा अगर बैठता है तो कम से कम 300 वर्ग स्क्वायर फीट का उनका एक कमरा होना चाहिए जिसमें उनकी कोचिंग चलती है। क्या पटना के संस्थानों में इस तरह का कोई है आपको दिखता है?
बिल्कुल नहीं। जैसे आपने जो संख्या गिनाई 500 या 1000, मान लिया कि पटना की सूची में तो 20,000 कोचिंग संस्थान है, लेकिन हम लोग केवल पटना पर केंद्रित हैं, हर जिले में है, हर जिले में कोचिंग संस्थान है और जितनी कार्रवाई हो रही है सिर्फ पटना में हो रही है।
बीस। हम्म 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 हम्म
गया में हो, मुजफ्फरपुर में, छपरा में, नालंदा में, जो जितने जिले हैं, या जिले क्या है, अब तो जागरूकता पढ़ाई के प्रति इतनी है कि प्रखंड स्तर के, थाना स्तर के इनके हाँ कोचिंग संस्थान है और भारी संख्या में, अब भारी संख्या में छात्र वहाँ पढ़ने जा रहे हैं, वहाँ क्या व्यवस्था है?
माने कस्बाई शहरों में भी जो छोटे छोटे माने चट्टियां हैं वहां पर। हम्म हम्म।
तो एक जगह केवल केंद्रित करके पटना को तो ठीक है आप खबर बना रहे हैं, पटना में सारी कार्रवाई हो रही है, यहाँ प्रधान सचिव जाएंगे, सचिव जाएंगे, मंत्री जाएंगे, <clears throat> लेकिन पटना के बाहर भी बिहार है, उस पर किसी का ध्यान नहीं है। पटना का आंकड़ा दे दिया गया कि बीस हज़ार कोचिंग संस्थान पटना जिले में चल रहे हैं, अब बाकी जगह की क्या स्थिति है, नालंदा में कितना चल रहा है, छपरा में कितना चल रहा है, मुजफ्फरपुर में कितना चल रहा है, तो सब जगह ध्यान देने की ज़रूरत है। और इसमें केवल सरकार तो ठीक है, सरकार अपनी राजनीति करती है, गार्जियन को इसमें कंसस होने की ज़रूरत है कि हमारे बच्चे कहाँ रह रहे हैं।
अच्छा, गार्जियन जो है अपना घर जमीन बेच के, माताएं गहना बेच के अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेज रही हैं। ले, वो फीस भी ले रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम ये कर देंगे, ये कर देंगे, आपको माने आईएएस बना देंगे। और दिव्य कीर्ति जो सबसे ज़्यादा नामी है वो आजकल आईएएस बनाते हैं, उनका भी बेसमेंट में चल रहा है और उनका भी कोचिंग जो है वो बेसमेंट में है। पटना और छोड़िए आरा जैसे छोटे शहर में कोचिंग संस्थान जो चल रहे हैं वो पैसे तसील लेते हैं लड़कों से, और फिर उनका कोर्स पूरा होगा कि नहीं होगा, उनके पास फैकल्टीज़ किस तरह के हैं, ये अभिभावक नहीं देखते। आप जो ठीक ही बात कह रहे हैं कि अभिभावकों को ध्यान देने की जरूरत है।
देखिए, इसमें तो पूरी तरह से पैसा आप दे रहे हैं, तो आप तय करेंगे ना कि हम बच्चों को कैसे पढ़ाएं। आखिर ये क्यों अंधी दौड़ में आप शामिल होना चाहते हैं? बिना कोचिंग के बच्चा नहीं पढ़ सकता है। बहुत सारे स्कूल पटना में ऐसे हैं, मैं मैट्रिक के नीचे की बात कह रहा हूँ, कि उस स्कूल के बच्चे कोचिंग में नहीं जा रहे हैं, फिर भी अच्छा रिजल्ट आ रहा है उनका। हम किसी स्कूल का नाम नहीं लेना चाहेंगे, कोई ब्रांडिंग नहीं करना चाहते हैं। ये कोचिंग में पढ़ने की जो अंधी दौड़ है, पहले कोचिंग में लोग नहीं पढ़ता था तब मेडिकल इंजीनियरिंग नहीं होती थी, होती थी। बच्चा हमारा कैसे पढ़े इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। कोचिंग में जाके सारे बच्चे आईएएस थोड़े हो जा रहे हैं, लेकिन क्या है कि एक फैशन चल गया है कि कोचिंग में हमको जाना है, सारे बच्चे कोचिंग में पढ़ने जा रहे हैं।
अच्छा, ये वीडियो देख के लोग दीवाना हो रहे हैं। ये Khan Sir को बहुत सारे लोग और सुन के जाते हैं, वहाँ देखिए कि उनकी सीढ़ी पर लोग बैठे हुए हैं, ज़मीन पर लोग बैठे हुए हैं, गली में बाहर तक लोग बैठे हुए हैं।
देखिए, वही तो हम कह रहे हैं कि लकीर के फ़कीर वाली स्थिति है। आज मीडिया भी उस ओर भाग रहा है, क्यों? जब दुर्घटना हुई है तब पहले कहाँ था, पहले तो खबरें नहीं चल रही थी। तो हर लोग इस अंधी दौड़ में चल रहा है। जब एक मानक तय हो गया, जब एक अधिसूचना जारी हो गई कि कोचिंग चलेगा तो ये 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 इसका मानक होगा, उसमें शौचालय होगा, बिजली होगी, अग्निशमन होगा, <clears throat> उसका निकास होगा, तो अर्धनिर्मित भवन में चल रहा है। तो आप क्यों नहीं अभी तक दिख रहे हैं? उसमें पढ़ने वाले किसी बच्चे के माता-पिता प्रशासनिक अधिकारी नहीं हैं जो ये जान सके कि कोचिंग कैसे चल रहा है। ठीक है, चल रहा है, आप आँख मूंद के जा रहे हैं, भेज रहे हैं। तो इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। हमको ध्यान देने की ज़रूरत है कि हमको कैसा पानी पीना है। कुछ भी मिल गया, कुछ भी खा लिए, कुछ भी पी लिए, अंधी दौड़। तो इससे बचने की ज़रूरत है। बाकी आंकड़ा और बाकी व्यवहार तो अलग बात है, लेकिन ये समझने की ज़रूरत है कि हमारे बच्चे कहाँ रह रहे हैं और कहाँ पढ़ रहे हैं।
एक फीस लेने की बात जो कह रहे हैं कि यानी कई संस्थानों में तो ऊंची फीस है, जहां बड़े घर घरों के बच्चे जा रहे हैं, बड़े पिता जिनके धनी पिता हैं उनके बच्चे जा रहे हैं। छोटे बच्चे माने जिन साधारण बच्चों के लिए भी अनेक कोचिंग संस्थान खुले हैं जो कहते हैं कि कम पैसा लेते हैं। हम बार बार इसलिए ये बात कह रहे हैं कि Rahman sir, Khan sir, Jha sir, ये तमाम सर जो हैं वो पटना में जहाँ पर बड़ी भीड़ है, ये सब कह रहे हैं कि हम फीस कम ले रहे हैं, लेकिन जब उनसे कागज़ मांगा गया तो उनके पास कागज़ नहीं, वो भागे फिर रहे हैं। इसका माने कि ये जानबूझकर धोखा दे रहे हैं या पहुंच।
देखिए, आप क्यों Khan Sir, रहमान सर और अमुक सर के पीछे पड़े हुए हैं? Khan Sir कोई अंतिम मानक थोड़े हैं। ठीक है, वो वायरल हैं या उनकी चर्चा हो रही है इसलिए <coughs> सॉरी उस पीछे आप जा रहे हैं। उससे अच्छी प्रतिभा बैठी हुई है जो आसानी से उपलब्ध है, वहाँ भीड़ कम है, उनकी सलाह लीजिए। अब नामी दुकान, ऊंची ऊंची दुकान, अब फीका पकवान उसमें पड़े हुए हैं।
फीकी पर फीकी पकवान।
<coughs> भीड़ से बचने की ज़रूरत है। आखिर हम लोग क्यों उस पीछे भाग रहे हैं? वहाँ अधिक भीड़ है तो हम तमाशा घुस के देखेंगे, इसमें परेशानी बढ़ रही है। जब वहाँ भीड़ अधिक है तो वहाँ मत जाइए।
गार्जियन को सोचने की ज़रूरत है। सबसे बेसिक बात जिसको बार बार हम जोर दे रहे हैं, सरकार हो सकता है कल भी इस बात को कान में रुई दे के सो जाए, लेकिन इसमें बच्चा तो बच्चा है, वो तो बोलेगा, लेकिन गार्जियन को इसमें समझने की ज़रूरत है कि हम अपने बच्चे को कहाँ पढ़ाएं, कहाँ भेज रहे हैं, कैसे मेरा बच्चा रह रहा है। अभी देखिए बिहार दूसरी दिशा में चला गया, दुर्घटना हुई रहने के मकान में, और यहाँ छापा पड़ रहा है कोचिंग पर,
कोचिंग पर। और हालात ये
क्योंकि रहने वाली जगह में अगर हम ऑपरेशन करेंगे तो मेरा वोट बैंक खराब होगा।
खराब हो जाएगा।
अधिकतर मकाने में बच्चे बच्चे रह रहे हैं, अधिक आबादी उसमें आहत होगी, किसका मकान है, क्या है, कैसे है, उस ऑपरेशन में गड़बड़ होगा। ठीक है, आप कोचिंग संस्थान का ऑपरेशन कर रहे हैं वो भी जरूरी है, लेकिन वो रह कहाँ रहा है, उसे ज़्यादा दुर्गति से वो रह रहा है।
हम्म, हम्म। और पटना में तो ये धंधा है कि हर आदमी अपने घर के ऊपर वाले छत पर जो है शेड बना के और बच्चों को उसमें आउट हाउस में।
या आउट हाउस, आउट हाउस माने विद्यार्थी अधिकतर कम पैसा खर्च करने के ये में बराबर उपेक्षित माने मकान के उस उपेक्षित भाग में रहता है जहां न हवा ठीक से मिलती है और न उसको उचित पानी मिल पाता है।
और लड़कियों के लिए भी माने सुरक्षा के कोई इंतजाम नहीं है और लड़कियों को ऐसे ही छत वाले शेड में या इधर उधर रखे हुए।
पीजी कल्चर शुरू हुआ पटना में कि जैसे बहुत सारे ऐसे माता पिता हैं जो अपनी बच्ची को भी पढ़ाना चाहते हैं, तो अपने गृहस्थ हैं, किसान हैं या किन्हीं भी कारणों से वो पटना में नहीं हैं, तो कहीं हॉस्टल में रख देते हैं। अब उस हॉस्टल की क्या स्थिति है, वहाँ की क्या सुरक्षा है, वहाँ का क्या खान पान है, कैसे हमारे बच्चे रह रहे हैं। कॉपी तो आप कर लिए बंगलोर से, चेन्नई से, दिल्ली से, लेकिन जीवन स्तर क्या है उसका, उसका बाथरूम उसके रूम में अटैच है कि नहीं, उसका कैसा रहन सहन है, वहाँ पंखा, बिजली, उसके अग्निशमन की क्या व्यवस्था है, आपात स्थिति में क्या उसकी देखभाल होगी, इस पर ध्यान नहीं है, उसका कोई आंकड़ा नहीं है। किसी के पास कोई आंकड़ा है कि किस मकान में कितना पीजी यहाँ पटना में चल रहा है? कोई आंकड़ा नहीं है। घरों में चलाया जा रहा है क्या आंकड़ा? वो घर वाला थोड़े बता रहा है आके कि हम पीजी चला रहे हैं। मकान खाली हुआ, उसमें खोल दिया छात्रावास, कोई ले लिया एक ठेका, एक गार्ड रख दिया, लड़कियां कब आ रही हैं कब जा रही हैं, और जहाँ उस पर नकेल कसेंगे तो खाली करके चली जाएगी। तो एक मानक तो होना चाहिए, उस पर एक सर्वे होना चाहिए कि कहाँ कहाँ पीजी चल रहा है, किस आधार पर आप चला रहे हैं। ठीक है, लड़के रह रहे हैं, जैसे कुछ खास इलाका है, जैसे आपका बाजार समिति का इलाका जाइए ना, कैसे जैसे तैसे बना के मकान दे दिया है, छोटा छोटा रूम कैसे रह रहा है, अस्त व्यस्त स्थिति में छात्र रह रहे हैं।
दूसरा क्या है कि छात्र को मकान भी नहीं देता है लोग जल्दी, वही पार्ट देता है जो नहीं लग रहा है किराया, फैमिली वाला नहीं ले रहा है।
लोग देता नहीं।
तो इस पर एक होना चाहिए, एक मानक तय होना चाहिए कि आखिर विद्यार्थी रहें कैसे, कैसे पढ़ें, और कोचिंग की अंधी दौड़ से बचना चाहिए गार्जियन को भी और बच्चों को भी।
एक देखिए, नीतीश कुमार की सरकार ने बिहार में कोचिंग नीति तब बनाई जब एक कोचिंग संस्थान में फीस को लेकर झंझट हुआ, गोली चल गई, तब बहुत बड़ा बखेड़ा हो गया, तब नीतीश कुमार की सरकार ने कोचिंग नीति बनाई, लेकिन वो ठंडे बस्ते में रखी रह गई। 2010 से लेकर 23 में जाकर एक अधिकारी आता है और नई नियमावली बनाता है। ये सरकारों की चिंता तभी होती है जब कोई घटना घट जाती है। तो क्या ये ऐसा ही चलता रह, चलता रहेगा?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जैसे आप अभी देखिए, अभी एक होटल में आग लग गई थी आपको न्यू मार्केट के मन ये स्टेशन के पास, उसके बाद कहीं चर्चा में है होटल?
हाँ, नहीं।
पटना में कितना नाजायज चल रहा है गेस्ट हाउस और होटल, जिसकी एक पतली सी सीढ़ी है, छोटा सा कमरा है, कोई अग्निशमन की व्यवस्था नहीं है, वाटर सप्लाई की क्या व्यवस्था है, बिजली चली जाए तो उसमें रह नहीं सकता है आदमी, सफोकेशन में है। होटल लेन में देख लीजिए या कहीं भी देख लीजिए, राजा बाजार में बहुत सारे होटल खुल गए हैं, पारस अस्पताल के आसपास में करीब सत्तर से अस्सी गेस्ट हाउस चल रहे हैं, कोई देखने वाला नहीं है, कोई मानक नहीं है। खोल दिए गेस्ट हाउस के नाम पर, खोल दिए, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं ना उसकी डेली रिपोर्ट है थाना में कि कौन कौन रह रहा है आपके यहाँ, कौन अपराधी रह गया। आप डेली जैसे एक तरीका है उसका होटल में भी रहने का कि आप उसको डेली सूचना दीजिए थाने को कि कितने लोग आपके यहाँ रहे, तो वो ठंडे बस्ते में चला गया। ये भी कुछ दिन खबर में, जब तक इसको मीडिया जिंदा रखे हुए है तब तक ये चर्चा में है, और जब बंद हो जाएगी, दूसरी घटना बड़ी हो जाएगी तो ये कुंद हो जाएगी बात।
तो एक सीनियर जर्नलिस्ट होने के नाते आप छात्रों को, अभिभावकों को, कोचिंग संचालकों को, सरकार को अगर कुछ कहना चाहेंगे तो आप क्या कहें?
मैं यही कहना चाहूँगा कि कोचिंग की अंधी दौड़ से बचना चाहिए। विद्यार्थी दूसरी दूसरे माध्यम से भी पढ़ सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो कोचिंग में जाए, इंडिविजुअल टीचर से पढ़ पढ़ सकते हैं। बहुत सारे अब तरीके हो गए हैं, ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। माने इस ढंग से उनकी जान की जान माल की सुरक्षा तो होनी चाहिए, और गार्जियन को बिल्कुल पुख्ता समझ बूझ के बच्चों को भेजना चाहिए पढ़ने के लिए और रहने के लिए, कहाँ पढ़ रहे हैं और कहाँ रह रहे हैं।
तो चलिए, ये थी हमारी बातचीत इस विषय पर कि जो इस समय सबसे ज्वलंत मुद्दा है कि देश में जो कोचिंग संस्थान चल रहे हैं किन मानकों पर चल रहे हैं और छात्र छात्राओं को जिस तरह से भेड़ बकरियों की तरह उसमें ठूंस कर रखा जा रहा है, माने सामान्य सुविधाएं भी उन, उनको उपलब्ध नहीं है। इस पर सरकारों की चिंता कब होगी, समाज की चिंता कब होगी, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। तो चिंता का विषय सरकार के लिए भी और समाज के लिए भी। इस महत्वपूर्ण विषय पर जो हमारी बातचीत हुई वो बातचीत आपको कैसी लगी हमें जानकारी ज़रूर दीजिए। अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखिए और हमें बताइए कि हमारी बातचीत आपको कैसी लगी। कल किसी अन्य मुद्दे पर किसी अन्य वरिष्ठ पत्रकार के साथ फिर हम हाजिर हो जाएंगे। तब तक जुड़े रहिए Live Bihar के साथ, देखते रहिए Live Bihar. नमस्कार।